राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, मान्यताओं के अनुसार हिंदू धर्म में पितृपक्ष का काफी महत्व है। पितृपक्ष पितरों की मुक्ति के लिए बहुत ही खास माने जाते हैं। ये पूर्वजों को बताने का एक तरीका है कि वो अभी भी परिवार का एक अनिवार्य हिस्सा है। पितृपक्ष में पूर्वजों का आशीर्वाद लिया जाता है और गलतियों के लिए क्षमा मांगी जाती है। इन दिनों में पूर्वज या पितरों को श्रद्धापूर्वक स्मरण करते हैं और उनके लिए पिंडदान करते हैं। पितृपक्ष भाद्रपद पूर्णिमा से शुरू होकर अश्विन अमावस्या तक चलते हैं।
दोस्तों, इस बार पितृपक्ष 29 सितंबर को शुरू होकर 4 अक्टूबर को समाप्त होंगे।
मान्यता है कि पितृपक्ष में श्राद्ध और तर्पण करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और पितृ अपना आशीर्वाद प्रदान करते हैं। उनकी कृपा से जीवन में आने वाली कई प्रकार की रुकावटें दूर होती हैं। व्यक्ति को कई तरह की दिक्कतों से भी मुक्ति मिलती है। पितरों का श्राद्ध उनकी मृत्यु तिथि के हिसाब से किया जाता है। जिन पितृ की मृत्यु प्रतिपदा पर हुई है, चाहे वह शुक्ल पक्ष में हुई हो या कृष्ण पक्ष में, उनका श्राद्ध प्रतिपदा पर किया जाएगा।
साल 2023 में श्राद्ध की तिथि इस प्रकार है। पूर्णिमा का श्राद्ध 29 सितंबर को किया जाएगा। 29 सितंबर को ही प्रतिपदा का श्राद्ध भी किया जाएगा। द्वितीया का श्राद्ध 30 सितंबर को, तृतीया का श्राद्ध 1 अक्टूबर को, चतुर्थी का श्राद्ध 2 अक्टूबर को, पंचमी का श्राद्ध 3 अक्टूबर को, षष्ठी का श्राद्ध 4 अक्टूबर को, सप्तमी का श्राद्ध 5 अक्टूबर को, अष्टमी का श्राद्ध 6 अक्टूबर को, नवमी का श्राद्ध 7 अक्टूबर को, दसवीं का श्राद्ध 8 अक्टूबर को, एकादशी का श्राद्ध 9 अक्टूबर को, द्वादशी का श्राद्ध 11 अक्टूबर को, त्रयोदशी का श्राद्ध 12 अक्टूबर को, चतुर्दशी का श्राद्ध 13 अक्टूबर को और सर्वपितृ अमावस्या इस बार 4 अक्टूबर को है।
श्राद्ध पक्ष में पितरों का श्राद्ध मृत्यु तिथि के हिसाब से ही करने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है, वरना श्राद्ध व्यर्थ हो जाता है। इसलिए मृत्यु तिथि के हिसाब से ही आप श्राद्ध करें। किस पितृ का श्राद्ध किस दिन करें, इसमें तिथि के अलावा कुछ अन्य नियम भी होते हैं। जैसे जिन व्यक्तियों की सामान्य एवं स्वाभाविक मृत्यु चतुर्दशी तिथि पर हुई है तो उनका श्राद्ध चतुर्दशी तिथि पर कदापि ना करें। उनका श्राद्ध पितृपक्ष की त्रयोदशी या फिर अमावस्या पर करना चाहिए। जिन व्यक्तियों की मृत्यु अकाल मृत्यु हो, दुर्घटना, सर्पदंश, विष, शस्त्र प्रहार, आत्महत्या जैसी कोई अस्वाभाविक मृत्यु हुई है तो उनका श्राद्ध उनकी मृत्यु तिथि के दिन भूलकर भी नहीं करना चाहिए। जैसे कि उनकी मृत्यु द्वितीया पर हुई है या तृतीया पर हुई है, किसी भी तिथि को उनकी मृत्यु हुई है, लेकिन उनका श्राद्ध केवल पितृपक्ष की चतुर्दशी पर ही किया जाएगा।
जबकि बच्चों का श्राद्ध पितृपक्ष की त्रयोदशी पर करना चाहिए। नवमी तिथि पर सौभाग्यवती यानी पति के रहते ही जिनकी मृत्यु हो गई है, उन स्त्रियों का श्राद्ध नवमी तिथि को किया जाता है। नवमी तिथि को ही माता का श्राद्ध करने के लिए उत्तम माना गया है, इसलिए इसे मातृ नवमी भी कहा जाता है। मान्यता है इस तिथि पर श्राद्ध कर्म करने से कुल की सभी दिवंगत महिलाओं का श्राद्ध हो जाता है। जिन लोगों की मृत्यु अविवाहित स्थिति में हुई हो, जिनका विवाह नहीं हुआ हो, उनका श्राद्ध पंचमी तिथि पर करना चाहिए। जिन लोगों ने संन्यास ले लिया था, संन्यासी लोगों का श्राद्ध एकादशी और द्वादशी तिथि पर करना चाहिए। नाना नानी का श्राद्ध प्रतिपदा तिथि पर करना चाहिए। ऐसा करने से उनकी आत्मा को शांति मिलती है। नाना नानी के परिवार में कोई श्राद्ध करने वाला ना हो तो उनका श्राद्ध अवश्य ही करना चाहिए। दोस्तों, पितृपक्ष में सबसे महत्व होता है सर्वपितृ अमावस्या का, क्योंकि जिन पितरों की मृत्यु तिथि याद नहीं होती या फिर पितृपक्ष के दौरान जिनका आप श्राद्ध किसी कारणवश नहीं कर पाए हैं या भूल गए हैं, तो उन सभी पितरों का श्राद्ध आप सर्वपितृ अमावस्या पर कर सकते हैं। शास्त्रों के अनुसार इस दिन श्राद्ध करने से कुल के सभी पितरों का श्राद्ध हो जाता है। यही नहीं, जिनके मरने पर संस्कार नहीं हुआ था उनका भी सर्वपितृ अमावस्या पर श्राद्ध करना चाहिए। कई बार व्यस्तता की वजह से या रुपए पैसे की वजह से हर तिथि पर श्राद्ध करना, ब्राह्मण को बुलाकर भोजन कराना संभव नहीं है, तर्पण कराना संभव नहीं होता, तो ऐसे में आप सर्वपितृ अमावस्या पर सभी पितरों का एक साथ श्राद्ध कर सकते हैं। शास्त्रों में बताया गया है भूले भटके पितृ यानी कि दूर रिश्तेदारी में भी जो आपके पितृ लगते हैं, आप उनका श्राद्ध नहीं करते हैं, लेकिन उससे पितृदोष लग सकता है। इसलिए सर्वपितृ अमावस्या पर जब श्राद्ध किया जाता है तो भूले भटके सभी पितरों का श्राद्ध हो जाता है और पितृदोष दूर हो जाता है। सही तिथि पर श्राद्ध करने के साथ ही पितृपक्ष में कुछ बातों का भी विशेष तौर पर ध्यान रखना चाहिए। हिंदू शास्त्रों में प्याज और लहसुन को तामसिक माना जाता है, जो हमारी इंद्रियों को प्रभावित करते हैं। पितृपक्ष की अवधि के दौरान प्याज लहसुन से दूर रहना चाहिए। भूलकर भी प्याज लहसुन का इस्तेमाल ना करें। इसके साथ ही मांस, मदिरा और अंडे का भी सेवन नहीं करना चाहिए। पितृपक्ष के दौरान कोई भी जश्न या उत्सव नहीं मनाना चाहिए, ना ही इसका हिस्सा बनना चाहिए। इस अवधि में किसी भी तरह का जश्न मनाने से आपके पूर्वजों के प्रति आपकी श्रद्धा प्रभावित होती है। इससे पूर्वज भी नाराज हो सकते हैं।
पितृपक्ष की अवधि को पूर्वजों को समर्पित माना जाता है, इसलिए इस दौरान कोई भी नया कार्य न करने की सलाह दी जाती है। इस दौरान परिवार के सदस्यों को कुछ भी नई चीजें नहीं खरीदनी चाहिए। रोजमर्रा की चीजें जैसे कि दवाइयाँ हैं, रसोई का सामान है, ऐसी चीजें आप खरीद सकते हैं, लेकिन कुछ स्पेशल चीजें जैसे कि जूते, कपड़े, घर का फर्नीचर, कुछ ऐसी चीजें भूल कर भी ना खरीदें। पितृपक्ष के दौरान नाखून नहीं काटने चाहिए, बाल नहीं काटने चाहिए और दाढ़ी मूछ भी नहीं बनानी चाहिए। पितृपक्ष में किसी भी तरह के मांगलिक कार्य नहीं करने चाहिए। शादी, मुंडन, सगाई, गृह प्रवेश जैसे मांगलिक कार्य पितृपक्ष में वर्जित माने जाते हैं। पितृपक्ष के दौरान शोकाकुल का माहौल होता है, इसलिए इन दिनों में कोई भी शुभ कार्य करना अशुभ माना जाता है। पितृपक्ष के दौरान सिर्फ तामसिक या मांसाहारी चीजें ही नहीं, बल्कि कुछ शाकाहारी चीजें भी खाना वर्जित होता है। इन दिनों लौकी, खीरा, चना, जीरा और सरसों का साग खाने की भी मनाही होती है। माना जाता है पितृपक्ष के दौरान पूर्वज पक्षी के रूप में धरती पर आते हैं, इसलिए इन्हें सताना नहीं चाहिए। ऐसा करने से पूर्वज नाराज हो जाते हैं। इस दौरान पशु पक्षियों की सेवा करनी चाहिए। छत या आंगन पर उनके लिए दाना और पानी भी रखना चाहिए। पितृपक्ष में श्राद्ध कर्म करने वाले व्यक्तियों को पूरे पंद्रह दिनों तक बाल और नाखून नहीं कटवाने चाहिए। साथ ही इन लोगों को ब्रह्मचर्य का भी पालन करना चाहिए। पितृपक्ष में पितरों का श्राद्ध अवश्य ही करना चाहिए। कहते हैं जो लोग पितृपक्ष के दौरान अपने पितरों का श्राद्ध नहीं करते उन्हें पितृदोष लगता है। उनके पितृ उनसे नाराज हो जाते हैं और उन्हें जीवन भर कष्ट भोगने पड़ते हैं। श्राद्ध करने के साथ ही इन बातों का भी ध्यान रखना चाहिए। कई लोगों का मानना है कि जिन्हें अपने पितरों की मृत्यु तिथि ज्ञात नहीं हो वही सर्वपितृ अमावस्या पर श्राद्ध करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। सर्वपितृ अमावस्या पर सभी व्यक्तियों को अपने सभी पितरों का श्राद्ध अवश्य ही करना चाहिए, क्योंकि इस दिन पितृ विदा लेते हैं। सर्वपितृ अमावस्या पर भूले बिसरे सभी पितरों के साथ ही जिन पितरों की मृत्यु तिथि ज्ञात है उनका भी श्राद्ध अवश्य करें। ऐसा करने से आपके पितृ आपसे अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाएंगे और पितृदोष से भी आपको मुक्ति मिलेगी। यह भी ध्यान रखें, पितरों का श्राद्ध दोपहर के समय ही किया जाता है। आप सुबह ग्यारह बजे से दोपहर एक बजे के बीच में ही पितरों का श्राद्ध करें। पितरों के नाम से अगर जल भी चढ़ाते हैं या दान भी देते हैं, वह सभी कार्य आपको इस समय करने चाहिए।
कहते हैं पितृ सूरज की रोशनी से ही भोजन ग्रहण करते हैं और जब सूरज की किरणें सीधी जमीन पर पड़ती हैं दोपहर के समय वही पितरों का समय होता है। इसलिए पितरों के निमित्त आप कोई भी भोजन अर्पित कर रहे हो या श्राद्ध भोजन कर रहे हो, वह आप दोपहर के समय ही करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। यूजफुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। Thanks for watching. Radhe Radhe.